मध्य प्रदेश में इस समय बारिश का कहर देखने को मिल रहा है। प्रदेश के लगभग सभी जिलों में बीते 48 घंटों से भी अधिक से लगातार बारिश हो रही है। यही कारण है कि कई जगह नदी नाले उफान पर हैं तो कई जगह जल भराव के कारण प्रशासन को रेस्क्यू ऑपरेशन करना पड़ रहा है। मौसम विभाग की तरफ से आज प्रदेश के 20 से भी अधिक जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। जानकारी के मुताबिक सागर में भारी बारिश से जिला अस्पताल में पानी भर गया है तो वहीं टीकमगढ़ और सीधी में लगातार बारिश हो रही है, जिससे नदी नाले उफान पर हैं। लगातार हो रही बारिश के कारण निचली बस्तियों में पानी भर गया है। मौसम विभाग की माने तो भारी बारिश से अगले 24 घंटे के अंदर राहत मिल सकती है। कटनी जिले में बारिश का कहर जारी है। दो दिन में हुई मूसलाधार बारिश से टीमरखेड़ा और बहोरी बंद तहसील में बाढ़ के हालत बन गए हैं। टीमरखेड़ा के थिर्री और सीमरिया गांव जलमग्न हो गए हैं। घर पानी में डूब गए हैं और गांव टापू में तब्दील हो गए हैं। जल भराव के कारण लोग घर की छत में डेरा जमाए हुए हैं। मौसम विभाग ने बताया कि अगले 48 घंटे में राहत नहीं मिलेगी। इंदौर, भोपाल समेत 20 जिले में बारिश का अलर्ट जारी किया है। इसमें श्योपुर, शिवपुरी, पन्ना, दमोह, कटनी, सिवनी, ग्वालियर, दतिया, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी, आगरमालवा, राजगढ़, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, उमरिया, बालाघाट में भारी बारिश का येलो और रेड अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में शासन प्रशासन को भी एक्टिव रहने की सलाह दी गई है।